Guys, welcome to C P Sharma classes. आज अपन Biology की एक यूनिक strategy की बात करेंगे, उसमें अपन कुछ फैक्टर्स की बात करेंगे और एनसीईआरटी की बात करेंगे किस प्रकार पढ़ना है। देखो Biology में पढ़ना तो एनसीईआरटी है, पर किस प्रकार पढ़ना है। देखो Biology पूरी पढ़ते हुए भी तीन सौ चालीस तीन सौ साठ नहीं आ पाते बच्चों के, तो लाइनों को किस प्रकार पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है उसके बारे में, और कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपर्स के टॉपिक्स भी अपन डिस्कस करने वाले हैं कि किस प्रकार से स्टडी आपको करनी चाहिए। ओके, तो देखो अगर एक सिलेक्टेड स्टूडेंट की बात करें तो वो बोलता है कि उसका एक तो इंटरनल मोटिवेशन हाई होना चाहिए, दूसरी बात करें अपन एक्सटर्नल गाइडेंस, अच्छी गाइडेंस मिलनी चाहिए। देखो इंटरनल मोटिवेशन की अगर बात करें, पहले सबसे पहले क्लियर होना चाहिए कि अपने में इंटरनल मोटिवेशन होना चाहिए, एक इंटरनल फैक्टर होना चाहिए। अपन बात करें उस इंटरनल मोटिवेशन इंटरनल फैक्टर की, तो यार देखो कुछ बच्चे सोचते हैं कि मेरे से नहीं हो पाएगा। अरे उस बीज के बारे में सोचो जो जमीन के अंदर है, जमीन के नीचे है, वो अंधकार में है। वो क्या सोचेगा, मैं इन जमीन को चीरते हुए बाहर कैसे निकलूंगा, कैसे जर्मिनेट होऊंगा। स्टूडेंट उस बीज की तरह है, वो क्या सोचेगा कि मैं उस जमीन को कैसे चीरते हुए बाहर निकलूंगा, इस कंकर मिट्टी में कैसे कोमल सा बीज बाहर निकल पाएगा, मैं क्या उस धूप से जल थोड़े जाऊंगा। ये सोचना बंद करो यार। देखो ये फालतू के फैक्टर हैं। आप अपने स्टडी में सोचते हो मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्या पता ये पढ़ लूं तो हो जाए, ये नहीं पढ़ूं तो नहीं होगा, ये पढ़ लूं तो हो जाएगा। ऐसे सोचना बंद करो, एक ही पॉइंट पढ़ो, क्या पढ़ना है वो बताएंगे आपको। उस बीज की तरह बनो, सीधा आपको निकलना है, ग्रो करना है, उस अंधकार उस अंधेरे से निकलना है, प्रकाश में आना है, ठीक है, ग्रो करना है। तो इंटरनल फैक्टर में देखो सबसे पहले आपको ये करना छोड़ना होगा कि यार मैं नहीं कर सकता, ये मेरे को लर्न नहीं होता, मेरे को याद नहीं होता। भाई याद करना पड़ेगा तेरे को, डॉक्टर बनना है तो याद करना पड़ेगा, नेसेसरी है तेरे लिए वो। एनसीईआरटी को पढ़ना, उसके एग्जाम्पल्स याद करना, खासकर plant kingdom, animal kingdom, botany के कुछ एग्जाम्पल्स याद नहीं होते मेरे को। अरे भाई वो याद करना पड़ेगा, वो एसेंशियल है नीट क्रैक करने के लिए, समझ रहे हो। पहली बात। दूसरी बात है, एक आप का एक राइट एटीट्यूड होना चाहिए यार, अपने में एटीट्यूड होना चाहिए। हाँ तैयारी कर रहा हूं, पढ़ना है, पढ़ने का एटीट्यूड होना चाहिए, समझ रहे हो। दूसरी बात, जो कंफर्ट जोन है आपका उसको छोड़ना पड़ेगा। अगर कंफर्ट जोन में रहोगे ना तो भाई सिलेक्शन बहुत मुश्किल हो जाएगा। कंफर्ट जोन में रहोगे, पढ़ोगे नहीं, एक्सक्यूज देते फिरोगे, ये चैप्टर इसलिए, इस चैप्टर के मेरे मॉक टेस्ट में कम नंबर इसलिए आए, मैंने ये पढ़ा नहीं था, मैंने ये पॉइंट छूट गया मेरे से, ये सिली मिस्टेक हो गई मेरी, ये नेगेटिव मार्किंग हो गई। अरे भाई उस कंफर्ट जोन को छोड़ के पढ़ो तो सही, ठीक है, पढ़ना चालू तो करो। एक दिन पढ़ोगे, दो दिन पढ़ोगे, तीन दिन पढ़ोगे, अपने आप लत बन जाएगी, इसकी आदत बनाओ पढ़ने की, वो इंटरनल फैक्टर है तुम्हारा।
सब टॉपर्स बोलते हैं कि यार देखो internal factor motivation, internal motivation अपना हाई होना चाहिए, तब सिलेक्शन होना बहुत आसान है। यार एक्सटर्नल गाइडेंस में क्या है, दूसरी बात एक्सटर्नल गाइडेंस में तरीका बता देंगे आपको किस प्रकार से पढ़ना है, एन सी ई आर टी में क्या पढ़ना है, एम सी क्यू कहां से करने हैं, कितने घंटे पढ़ना है, ये सारी चीजें एक्सटर्नल गाइडेंस में गई। पर सबसे पहला फैक्टर है ये जो इंटरनल मोटिवेशन है। अगर ये फैक्टर आपका अच्छा है, इस फैक्टर में आप अच्छे हो, तो ये आपके लिए आराम से नीट क्लियर करने के लिए सफिशिएंट है। अगर आपका इंटरनल मोटिवेशन, इंटरनल फैक्टर यार कमजोर है, मोटिवेट नहीं हो, ये आधा घंटा मोटिवेशन का वीडियो देखोगे उसके बाद में जाने के बाद में आधा घंटा पढ़ोगे फिर डिमोटिवेट होके बैठ जाओगे, उससे क्या होगा यार, कुछ नहीं होने वाला। जब डिमोटिवेट और ऐसे दिमाग में ऐसे आने लग जाए ना यार होगा नहीं होगा, तब क्या करना है, एन सी ई आर टी खोलना है, उसकी रीडिंग लगाते जाओ जोर जोर से, अपने आप खत्म हो जाएगा। यार ये मोटिवेशन डिमोटिवेशन क्या लगा रखा है, ये नीट की तैयारी करना है, किताबें पढ़ो, समझ रहे हो, ठीक है। पहली बात इंटरनल मोटिवेशन, अगर नहीं है अभी मोटिवेट नहीं हो, नहीं करना है, नहीं हो सकता, कंफर्ट जोन में रहोगे, छोड़ दो वीडियो, आगे मत देखो। आगे वही बंदा वीडियो देखे जिसका इंटरनल मोटिवेशन हाई है, करना चाहता है नीट को, तभी उसको गाइडेंस, एक राइट डायरेक्शन दिखाया जाए। मेहनत सारे कर रहे हैं यार बच्चे, कुछ किस तरीके से मेहनत कर रहे हैं, उनको डायरेक्शन मिलना चाहिए। वो डायरेक्शन हम बताएंगे ना आपको, वो डायरेक्शन बता रहे हैं, उस डायरेक्शन की से तैयारी करो आप, होगा सिलेक्शन। ओके, तो बात करें अब कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स की। देखो एक्सटर्नल फैक्टर में क्या आएगा, कुछ टेक्निकल टर्म्स हैं, टेक्निकल चीजें हैं, किस प्रकार पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कितने एम सी क्यू लगाने हैं, कहां से एम सी क्यू लगाने हैं, कितने पी वाई क्यू करने हैं, रिवीजन कैसे करना है, शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं, यही चीजें बताएंगे। तो सबसे पहले मैं बताऊं आपको एन सी ई आर टी के बारे में। भाई Biology है, एन सी ई आर टी को आप गीता जी मानते हो, हैं बाइबल गीता जी मानते हो आप एन सी ई आर टी को? तो देखो एन सी ई आर टी पढ़ना है, उसको पढ़ना नहीं है एन सी ई आर टी को, उसको समझना है, लर्न करना है। एन सी ई आर टी पढ़ने से ही अगर सिलेक्शन होता तो भाई एन सी ई आर टी की दो इतनी पतली पतली इतनी छोटी छोटी सी बुक्स हैं, सभी बच्चों के तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ आ जाते, पर नहीं आते। क्यों नहीं आते? उसका एक ही कारण है, वो एन सी ई आर टी को पढ़ते हैं। आपको एन सी ई आर टी की हर लाइन को समझना है। अगर एन सी ई आर टी की लाइन को समझोगे तो तीन सौ साठ आउट ऑफ तीन सौ साठ लाना पॉसिबल होगा। अगर आप रट के जाओगे, उसे रट के मतलब आप उसे ओनली थ्योरली पढ़ोगे, पढ़ने से नहीं होता भाई, उसे समझना पड़ता है, लर्न करना पड़ता है। तो जो एन सी ई आर टी है उसको लर्न करना है, ओके, एनसीईआरटी के जो कॉन्सेप्ट हैं लर्न कैसे करोगे? एनसीईआरटी में कुछ मैकेनिज्म के कॉन्सेप्ट हैं, साइकिल कॉन्सेप्ट है, फोटोसिंथेसिस में कुछ कॉन्सेप्ट हैं, उन कॉन्सेप्ट को लर्न करो। जो कॉन्सेप्ट है उनको कॉन्सेप्ट को सीखो। कुछ बच्चे क्या करते हैं, बिना कॉन्सेप्ट समझे ही उसकी लाइनों को रट देते हैं, उसके एम सी क्यू लगा लेते हैं। वो भाई थोड़ा सा भी अगर टीचर ने वहां पे क्वेश्चन में एग्जामिनर ने ट्विस्ट कर दिया, क्वेश्चन को घुमा दिया, तो वहीं अटक जाओगे। वो जो पुराना एम सी क्यू आपने रटा है वो नहीं आ रहा, घूम के आ रहा है क्वेश्चन। आप कॉन्सेप्ट समझोगे, उसकी लाइन की जो लर्निंग करोगे, उसे उसे लर्न करोगे, कॉन्सेप्ट समझोगे, वो आगे काम देगा। वो कॉन्सेप्ट अगर याद है तो लाइन को कैसे घुमाए, कैसा स्टेटमेंट का क्वेश्चन आए, एस एस रीजन के क्वेश्चन आए, आप सोल्व कर पाओगे। समझ रहे हो बात मेरी? ठीक है, कॉन्सेप्ट को क्या करना है, लर्न करना है। अब देखो लर्न करना है, कुछ बच्चे बोलते हैं यार सर याद नहीं होता यार, भाई यार भाई मेरे को तो ये चैप्टर याद नहीं होता, भाई पढ़ना कैसे, ऐसे पढ़ता था। कुछ बच्चे बोलते हैं सर ऐसे पढ़ रहा था सो गया, पढ़ते पढ़ते नींद आ गई एनसीईआरटी। अरे भाई ऐसे नहीं पढ़ना, आपको लर्न करना है। कैसे एनसीईआरटी पढ़ना है, या तो आप मुंह से बोल के पढ़ो, जो भी एनसीईआरटी की लाइन है, जैसे ये एनसीईआरटी की लाइन है कि एक्सटर्नल गाइडेंस टेक्निकल, तो आपको ऐसे नहीं पढ़ना है, ऐसे पढ़ना है एक्सटर्नल गाइडेंस टेक्निकल। ओके, उस पे लाइन से पेन से लाइन चलाते रहो, या लाइन नहीं तो आप <clears throat> highlighter use कर सकते हैं, पेंसिल यूज कर सकते हैं, कुछ भी यूज कर सकते हैं, या अंगुली यूज कर सकते हैं। उस पर चलाते हुए उसे जोर से मुंह से आवाज आनी चाहिए, तब नींद नहीं आएगी, आराम से आप पढ़ पाओगे, वो लर्न रहेगी, याद रहे। देखो एक तो उसे देखोगे, पढ़ोगे, समझोगे, सुनोगे, तो जो है जो कॉन्सेप्ट आपको लाइन है वो समझ में आएगा, ज्यादा दिन तक याद रहेगा, उसका रिवीजन आपको कम करना पड़ेगा। वो चीज बात कर ली अपन ने लर्निंग की, ठीक है। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं यार, थ्योरी, सर मैंने लास्ट ईयर थ्योरी पढ़ी थी, अब मैं एक चैप्टर के एक हजार क्वेश्चन लगा लेता हूं, थ्योरी नहीं करता हूं। भाई वो एक हजार क्वेश्चन लगाओगे ना, वो रटे रटाए क्वेश्चन रह जाएंगे। थ्योरी भी पूरी पढ़ना है, एम सी क्यू भी पढ़ना है, तो थ्योरी और एम सी क्यू का बैलेंस बहुत जरूरी है। थ्योरी पूरी पढ़ो, कॉन्सेप्ट समझो। अगर कॉन्सेप्ट समझ गए और सौ क्वेश्चन भी कर लिए ना चैप्टर के, भाई बहुत है, पचास क्वेश्चन भी कर लिए ना कॉन्सेप्ट समझ के, तो सफिशिएंट है। अगर आपने कॉन्सेप्ट ही नहीं समझा, थ्योरी ही नहीं समझी और आप दो सौ क्वेश्चन कर लिए, अगर क्वेश्चन घूम के आ गया, ट्विस्ट होके आ गया, स्टेटमेंट एस एस रीजन वाले क्वेश्चन आ गए, मैच इन the column वाले क्वेश्चन आ गए, तो आप वो रटे हुए क्वेश्चंस में कंफ्यूज होंगे बहुत बुरी तरीके से, सिलेक्शन बहुत मुश्किल हो जाता है। इनमें बैलेंस रखना पड़ेगा आपको। सबसे important factor theory M C Q balance बहुत जरूरी है। ओके, समझ रहे हो ये बात। आगे बात करें क्वेश्चंस के टाइप की। जो प्रेजेंट टाइम में जो एन टी ए है, नीट की एग्जाम है, उसमें सिंगल चॉइस वाले जो क्वेश्चन आ रहे हैं ना, एक लाइन देती उसका ये आंसर होगा, इसका ये आंसर होगा, ऐसे क्वेश्चन बहुत कम हो गए। इसमें अब क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, स्टेटमेंट बेस, एम सी क्यू वाले क्वेश्चन है ना, वो एस एस रीजन वाले क्वेश्चन हो गए, एस एस रीजन वाले क्वेश्चन भी आ रहे हैं, मैच इन the column वाले क्वेश्चन आ रहे हैं। तो तैयारी उसी हिसाब से करो यार। आप सिंगल लाइन वाले क्वेश्चन रट के चले जाते हो, याद करके उन वाले क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लोगे सिंगल लाइन वाले, वहां पे एस एस रीजन वाले भी आ रहे हैं, मैच इन the column वाले क्वेश्चन भी आ रहे हैं, समझ लो। फिल इन the blank वाले क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस करो यार, क्या पता अगली बार चेंज हो जाए पैटर्न, थोड़ा बहुत दो पांच परसेंट पैटर्न चेंज होके क्वेश्चन चेंज होके आते हैं। तो हर प्रकार के क्वेश्चन, मैं ये बोल रहा हूं कि हर टाइप के क्वेश्चन की आप एक बार प्रैक्टिस कर लो, हर टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो, ताकि आपको नॉलेज रहे कि ऐसे क्वेश्चन ऐसे अटेम्प्ट किए जाते हैं, वो क्वेश्चंस की समझ बैठ जाएगी। वो वो आप देखो मेरी बात सुनो, ये ऑल टाइप क्वेश्चन कब कर पाओगे आप, जब आप कॉन्सेप्ट समझ पाओगे, उसका कॉन्सेप्ट समझ जाओगे ना तो सारे टाइप के क्वेश्चन कर पाओगे। एस एस रीजन वाले भी कर लोगे, एम सी क्यू भी कर लोगे, जो आपके मैच इन the column वाले क्वेश्चन है वो भी कर पाओगे, तो आराम से हो जाएगा अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा है। पहली बात। अपन बात करें मेन रोल क्या है, एक सौ अस्सी क्वेश्चन करने हैं, एक सौ अस्सी मिनट, दो सौ क्वेश्चन दो सौ मिनट, ऐसा हो रखा है ना, मतलब तीन घंटे बीस मिनट में पूरा पेपर करना है। आपको चाहिए स्पीड। कुछ बच्चों की तो ऐसी स्पीड है भाई, क्वेश्चन पढ़ने में ही एक मिनट लगा देते हैं, पेपर सोल्व नहीं हो पाता उनसे पूरा, फिर आके बोलते हैं सर पेपर रह गया। भाई रहेगा, स्पीड नहीं है पढ़ने की तुम्हारी, पढ़ना कैसे है? क्वेश्चन को पढ़ो और पढ़ने के साथ साथ वो क्वेश्चन की जो पिक्चर फ्रेम हो जानी चाहिए दिमाग में, ऐसे पढ़ना, उसका एनालिसिस दिमाग में जाना चाहिए। उसके लिए अभी से प्रैक्टिस करो। देखो वीडियो लास्ट में बनाएंगे, दो महीने पहले वीडियो बनाएंगे, तीन महीने पहले वीडियो बनाएंगे, पैंतालीस दिन की strategy भी आएगी कि कैसे biology में तीन सौ साठ आउट ऑफ तीन सौ साठ किया जाए। पर वो यार बहुत मुश्किल काम होता है, उस टाइम कुछ बंदे कर पाते हैं। अभी इसलिए बता रहे हैं, अभी आप single digit double digit rank हासिल कर सकते हैं अगर अभी से शुरू करेंगे ये चीजें। स्पीड, क्वेश्चन स्पीड में पढ़ो, एनालिसिस स्पीड में करो, उसकी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, गेम चेंजिंग फैक्टर आपका स्पीड वाला। ये जो फैक्टर है स्पीड में क्वेश्चन करना गेम चेंजिंग है भाई।
गेम चेंजर है, नीट का गेम ही चेंज कर देता है स्पीड। एक्यूरेसी होनी चाहिए साथ में, ये बात जरूरी है, एक्यूरेसी होनी चाहिए स्पीड के साथ। अब सर स्पीड कैसे बढ़ाएं, एक बात सुनो, आप एनसीईआरटी पढ़ते हो ना, पढ़ते हैं सर, तो स्पीड बढ़ाने का तरीका बताऊं। एनसीईआरटी की जो लाइंस है ना, आपने जो चैप्टर आपकी कोचिंग में या वीडियो लेक्चर से आप जो चैप्टर ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं, वो चैप्टर उसकी एनसीईआरटी है ना, उसकी रीडिंग करो आप। रीडिंग भी स्पीड में, कैसे रीडिंग करना है, रीडिंग ऐसे नहीं करना है ये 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 ये, उस रीडिंग में जो लाइन आपने रीड की है उसको उसी के साथ दिमाग में उसकी पिक्चर फ्रेम होनी चाहिए, उसका एनालिसिस होना चाहिए कि ये लाइन कहना क्या चाह रही है। जैसे अपन बात करें, वहां पे एनसीईआरटी में लाइन है जैसे कंफर्ट जोन राइट एटीट्यूड, ऐसी लाइन है, तो यार हाँ कंफर्ट जोन ऐसे, मतलब आलस नहीं करना है, अपने को पढ़ना है, ऐसी एनालिसिस हो जानी चाहिए। वो वो लाइन, वो शब्द आपका टर्म पढ़ते ही तब स्पीड बढ़ेगी आपकी। तो एनसीईआरटी को एक दिन में पढ़ोगे, दो पेज पढ़ोगे आप आधे घंटे में, धीरे धीरे देखते जाओगे, आपका स्पीड जो है, टाइम है पढ़ने का टाइम, वो बहुत कम हो जाएगा, बहुत कम समय में आप ज्यादा पढ़ पाओगे। तो ये स्पीड इंक्रीज करने का तरीका है। दूसरा, फिजिक्स केमिस्ट्री में कुछ बेसिक मैथ वगैरह, बेसिक टूल्स, कुछ कैलकुलेशन मेथड्स, उनको आप करो, उनकी ट्रिक्स वगैरह देखो, तो उससे आपकी स्पीड इंक्रीज होगी। ओके, ये बात हुई स्पीड के बारे में। अब तीन फैक्टर है, test, negative marking, silly mistake. भयंकर चीजें हैं ये। कुछ बच्चे क्या करते हैं, टेस्ट छोड़ देते हैं। टेस्ट छोड़ने का एक मेजर कारण है, एक तो सिलेबस पूरा नहीं होना, कि सर मेरा सिलेबस पूरा नहीं हुआ इसलिए मैंने टेस्ट नहीं दिया इस चैप्टर का। वो चैप्टर का एक पैराग्राफ भी रह रहा हो ना, बंदा बोलेगा मेरा सिलेबस नहीं हुआ इसलिए मैंने नहीं दिया। अरे भाई सिलेबस पूरा नहीं होगा तेरा, सिलेबस पूरा ऐसे नहीं होगा। टेस्ट दे, उसका एनालिसिस कर, फिर देख क्या क्या छूटा हुआ है तेरे से। सबसे ब्लंडर मिस्टेक यही है, टेस्ट नहीं देना। टेस्ट दोगे तो सिलेक्शन होगा, क्योंकि वो एक टेम्परामेंट देता है टेस्ट आपको। वह नीट की एग्जाम में जो टेम्परामेंट है वैसा टेम्परामेंट बनाओ टेस्ट में, वैसे ही क्वेश्चन करो, उतने ही टाइम में क्वेश्चन करो सारे। समझ रहे हो बात? उस टेस्ट देने के बाद में उस टेस्ट की एनालिसिस करो, कितने क्वेश्चन गलत हुए, गलत हुए तो कौन से टॉपिक के गलत हुए, अब गलत हो गए तो कौन से टॉपिक के, उस टॉपिक में ज्यादा क्वेश्चन गलत हो तो इस टॉपिक को दोबारा पढ़ा जाए, या इस प्रकार के क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो इनका क्या ट्रिक हो सकता है, इन क्वेश्चन को करने का क्या तरीका हो सकता है, वो तरीका ढूंढे। समझ रहे हो ये बात? तो ये है टेस्ट एक मेजर रोल।
अदा करता है नीट की सिलेक्शन में। ओके, ये बात हुई। आगे है नेगेटिव मार्किंग और सिली मिस्टेक। देखो पहली बात, नेगेटिव मार्किंग और सिली मिस्टेक तब होगी जब या तो कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा, और कॉन्फिडेंस कब नहीं रहेगा, जब आप कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे। सीधा पढ़ने पे ही है भाई ये। आप बोलते हो नेगेटिव मार्किंग होगी, सिली मिस्टेक होगी, अरे सिली मिस्टेक तब होगी जब तू पढ़ेगा ही नहीं, और नहीं पढ़ेगा तो तेरे को कंफ्यूजन होगा, तेरे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे। तूने थोड़ा ऊपर से पढ़ा है, ऊपर से एनसीईआरटी की लाइनों को पढ़ रखा है, ऊपर ऊपर से पढ़ लिया, अब जाके क्वेश्चन आ गया, अब उसमें दो ऑप्शन में तेरे को कंफ्यूजन हो रहा है, लगा दिया नेगेटिव, हो गया ना सिली मिस्टेक। बोलेगा सिली मिस्टेक हो गई, ये आने वाला था, मैंने सोचा ये था पर लगा के ये आया हूं। अरे भाई वो तेरा कंफ्यूजन था उसमें, समझ रहे हो। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करो पहले, तब ये सिली मिस्टेक और नेगेटिव मार्किंग अपने आप कम हो जाएगी। नेगेटिव मार्किंग और सिली मिस्टेक में ये और होता है कि जो क्वेश्चन पेपर है उसमें कुछ फॉल्स ट्रू वाले शब्द होते हैं, उनको भी देख लिया करो कि फॉल्स पूछ रहा है, ट्रू स्टेटमेंट पूछ रहा है, समझ रहे हो। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा करो। एक बात ध्यान रखो, इसमें पेपर में जो क्वेश्चन पूछा जाए उसी का जवाब दो। आप अपने मन से उस क्वेश्चन पेपर में अपने मन से क्वेश्चन फ्रेम कर लेते हो। तुम्हें क्या है, वहां पे इनकरेक्ट लिखा हुआ है और तुम उसे करेक्ट पढ़ते हो। अरे भाई पेपर में जो लिखा हुआ है उसे ही पढ़ो। कुछ बच्चे क्या है सर, वहां पे पेपर में तो मेरे को लगा इसमें करेक्ट है, और फिर वहां पे जाके आंसर उसमें देखोगे पेपर में अच्छी तरीके से, बाद में आके पढ़ोगे तो वहां पे इनकरेक्ट लिखा हुआ था। खुद अपने मन से मत पढ़ो उसको। यही होता है, मेन रोल यही है, not true true false, इनमें ही गल जाते हो तुम, समझ रहे हो। ये इसलिए मिस्टेक नेगेटिव मार्किंग। ओके, तो ये नहीं करनी है। अब सबसे बड़ा चीज, नीट का मतलब सिलेक्शन नीट में लेना है तो रिवीजन करना होगा। No revision no selection, line याद रखो, नो रिवीजन नो सिलेक्शन। अगर रिवीजन नहीं करोगे नीट के लिए आप सिलेक्शन नहीं होगा, लिखवा के ले लो, कंफर्म है भाई। तो मेन फैक्टर है आपके लिए यहां पे रिवीजन। रिवीजन कैसे करना है, हर सब्जेक्ट में अलग अलग मेथड है, वो आपको अलग अलग वीडियो में मैंने भी बता रखा है। जनरली बता दूं कि <clears throat> अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो पर डे आपको लगभग डेढ़ से दो घंटे तो रिवीजन करना ही चाहिए पुराने टॉपिक्स का, समझ रहे हो बात। आधा आधा घंटा ही पढ़ो चाहे, पर रिवीजन डेली करना चाहिए, डेली रिवाइज करो यार चीजों को, तब सिलेक्शन हो पाएगा। अदरवाइज रिवीजन के बिना तो सिलेक्शन बहुत मुश्किल है। ओके, तो ये बात था।
अपन Biology में तीन सौ साठ आउट ऑफ तीन सौ साठ कैसे कवर कर सकते हैं, तो कुछ फैक्टर्स मैंने बताए, गौर करो इन पे। Thank you guys, thank you so much. और पढ़ने लग जाओ यार, मचा दो। Okay, thank you.